गुड मॉर्निंग आज की क्लास में हम सोपाधिक प्रमाण से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Conditional proof और इसका अतिबल नियम, इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। पिछले क्लास में हमने नाइनटीन रूल की चर्चा की थी और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी बना करके देखे थे। क्वेश्चन इस प्रकार के थे, निम्नलिखित युक्तियों की वैधता के आकारिक प्रमाणों की रचना करें। इस तरह का क्वेश्चन रहेगा तो उसे किस तरह बनाएँगे ये हमने देखा था। आज की क्लास में हम देखेंगे सोपाधिक प्रमाण का नियम, the rule of conditional proof. ये क्या है और कैसे बनता है, आज हम इस पर चर्चा करेंगे। पिछली क्लास में जो हमने नाइनटीन रूल की चर्चा की थी, ये क्वेश्चन उसी से बनेंगे। हम नाइनटीन रूल का इस्तेमाल भी करना सीख जाएँगे और ये कैसे बनता है ये भी देख लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन रहेगा, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित युक्तियों की वैधता के सोपाधिक प्रमाणों की रचना करें। हमने इससे पहले जो क्वेश्चन बनाया था वो क्वेश्चन था निम्नलिखित युक्तियों की वैधता के आकारिक प्रमाणों की रचना करें। मतलब पिछले क्लास में हमने देखा था आकारिक प्रमाणों की रचना कैसे की जाती है, युक्तियों की वैधता के सोपाधिक प्रमाणों की रचना करें, मतलब कैसे सोपाधिक प्रमाणों की रचना की जाती है। तो आइए कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं। क्वेश्चन है, इसे हम सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम स्टार्टिंग में इसे सजाएंगे जैसे हम हर एक क्वेश्चन में करते आए हैं, लेकिन इसमें कुछ अलग होगा। क्या अलग होगा ये देखते हैं। नंबर, सब में नंबर देते जाएंगे। फर्स्ट नंबर में क्या है, O imply P imply Q, ये फर्स्ट नंबर हो गया। सेकेंड नंबर में ये हो जाएगा P imply Q imply R. ये दो लाइन लिखने के बाद में क्या करते हैं हम, ये देयरफॉर जो है वह साइड में आ जाता है। यहाँ पे हम therefore O imply P imply R, ये लास्ट लाइन में हम लिखेंगे। उसके बाद फिर नंबर देते जाएंगे जैसे हम नंबर देते गए हैं। थर्ड नंबर में क्या होगा, तो देखिए इससे पहले जो हम क्वेश्चन बनाते थे उसमें हम यहाँ से बनाना स्टार्ट कर देते थे, लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, सीपी में क्या किया जाता है? इम्प्लाई का साइन जहाँ भी रहेगा, इम्प्लाई का साइन उसके पहले वाला आधार वाक्य बन जाएगा और बाद वाला वो कंक्लूजन बन जाएगा। जब भी हम सीपी बनाएंगे, सीपी करेंगे किसी भी सेंटेंस का, तो उसमें जो पहले वाला फर्स्ट वाला रहेगा वो आधार वाक्य बन जाएगा इम्प्लाई के पहले, और जो इम्प्लाई के बाद रहेगा वो कंक्लूजन बन जाएगा। तो यहाँ इम्प्लाई के पहले क्या है? ओ है, तो ओ को हम यहाँ लिखेंगे, फिर से हम लिखेंगे देयरफॉर। क्या बचा? P imply R, P imply R. तो ये लाइन हमें कैसे मिला? ये मिला सीपी से, सीपी। उसके बाद में देखिए यहाँ एक और इम्प्लाई है, और इम्प्लाई है मतलब कि ये पी फिर से यहाँ आ जाएगा और आर यहाँ आ जाएगा। इम्प्लाई हमें जितनी बार मिलेगा हम उतनी बार इसे तोड़ते जाएंगे और इम्प्लाई के पहले वाले को यहाँ लिखेंगे और इम्प्लाई के बाद वाले को कंक्लूजन में लिखेंगे। तो फोर नंबर देंगे, यहाँ पे इम्प्लाई से पहले क्या है? पी है, तो इसे हम पी लिखेंगे यहाँ पे। उसके बाद देयरफॉर are, ये कैसे आया? तो ये भी सीपी से आया, ये लाइन भी हमें सीपी से मिला। अब आगे बनाते हैं, बाकी सब सेम है जैसा कि हम बनाते आए हैं क्वेश्चन में। सीपी में बस इतना ही चेंज होता है। उसके बाद जैसे हमने नाइनटीन रूल का यूज़ किया था वैसे ही हम नाइनटीन रूल यूज करके आगे बनाते जाएंगे। अब फिफ्थ नंबर में देखते हैं कि क्या होता है। देखिए यहाँ पे पी है, यहाँ सेकंड लाइन में P imply Q imply R है, तो मतलब कि नाइन रूल से याद करिए, एक फॉर्मूला था एमपी का, क्या फॉर्मूला था? P imply Q P therefore Q. अगर P imply Q रहा और P रहा तो हम Q लिख सकते हैं। तो इसे हम इस फॉर्मूले में बैठा के देखते हैं। ये रहा P, ये रहा पूरा Q, फिर ये P, तब इसका मतलब कि ये Q यहाँ उतरेगा, Q imply R। ये लाइन आया कैसे? ये आया टू और फोर, टू नंबर और फोर नंबर के एमपी से। एमपी यहाँ हमने यूज़ किया था तो ये एमपी के फॉर्मूले से आया। अब सिक्स नंबर आगे बनाते हैं, सिक्स नंबर। अब सिक्स नंबर में हम फिर से एमपी करेंगे वन और थ्री का, वन और थ्री का एमपी करेंगे तो क्या होगा? अभी मैंने आपको एमपी का फॉर्मूला बताया, P imply Q P therefore Q, means कि P imply Q दिया हुआ है और P है तो हम Q लिखेंगे। तो P इसमें ये हो गया और Q ये पूरा यहाँ से यहाँ तक हो गया, इसे हमने P माना, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक Q हो गया। फिर O को हमने P माना, तो ये हम क्यू लिखेंगे इसे यहाँ से यहाँ तक। P imply Q P imply Q ये जो मैंने छोटे छोटे आपको समझाने के लिए पी क्यू लिखा है, ये सिर्फ़ आपको समझाने के लिए है, आप इसे नहीं लिखेंगे। तो ये पी इम्प्लाई क्यू हो गया। ये लाइन कैसे आया? तो ये आया है एक और तीन, वन और थ्री के एमपी से, वन और थ्री, वन और थ्री का हम एमपी करेंगे तो हमें पी इम्प्लाई क्यू मिलेगा। अब सेवन नंबर में क्या करेंगे? अब आगे हम देखिए, यहाँ पे P है और यहाँ पे P imply Q है, इसका हम फिर से एमपी कर सकते हैं, तो हम इसका एमपी करेंगे। एमपी करेंगे तो P imply Q P, तो फिर क्या लिखेंगे? Q लिखेंगे। ये भी आया सिक्स और फोर, सिक्स और फोर के एमपी से। पहले जिस लाइन का यूज़ करेंगे पहले उसका नंबर देंगे। पहले यहाँ मैंने सिक्स नंबर का यूज़ किया है तो सिक्स नंबर, फिर फोर नंबर का यूज़ किया है तो फोर नंबर। सिक्स और फोर का एमपी करेंगे तो हमें क्यू मिलेगा। अब ये क्यू हमने क्यों लाया था? देखिए यहाँ पे क्यू, यहाँ पे क्यू दिख रहा है, मतलब कि ये दोनों का एमपी करके हम आर ला सकते हैं, जो कि हमें लाना है। तो हम फाइव और सेवन नंबर का फिर से एमपी करते हैं। तो एमपी का फॉर्मूला मैंने भी आपको बताया था कि P imply Q, P therefore Q। तो इसे P, इसे Q, फिर इसे P मानते हैं, ठीक है। P imply Q, P therefore Q means कि आर। तो ये हो गया फाइव और सेवन नंबर का एमपी से। तो देखिए हमारा जो क्वेश्चन था वो सॉल्व हो गया। यहाँ हमें आर लाना था, लास्ट में जो बचा हमें उसे उसी को प्रूफ करना था। आर आर यहाँ आ गया है, तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। अभी तो हम देख रहे थे सोपाधिक प्रमाण का नियम, the rule of conditional proof. इसके बाद हम देखेंगे सोपाधिक प्रमाण का अतिबल नियम। इसका अतिबल नियम क्या है, इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, ये हम देखते हैं अभी। अगर आप symbolic logic बनाने में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट देंगे तो ये बहुत ही इजी, बहुत इजी आपको लगेगा और बनाने में बहुत अच्छा लगेगा। फिर ये सब्जेक्ट आपके लिए हार्ड नहीं रह जाएगा। तो इसे थोड़ा सा ध्यान दे करके आप मेरे साथ बनाइए। क्वेश्चन इस प्रकार रहेगा, निम्नलिखित युक्तियों की वैधता को प्रमाणित करने के, करने में सोपाधिक प्रमाण के अतिबल विधि का प्रयोग करें।
चलिए कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं। क्वेश्चन इस तरह से रहेगा कि जब हम सोपाधिक प्रमाण बनाते हैं तो हम पहले इसका नंबरिंग देते हैं वन टू थ्री, और जो लास्ट का जो लाइन रहता है उसे हम यहाँ पे देयरफॉर वाला लाइन लास्ट लाइन में लिखते हैं। उसके बाद जो इम्प्लाई रहता है उसे हम तोड़ तोड़ के लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे इम्प्लाई वगैरह तो कुछ है नहीं, तो फिर हम इसमें आगे कैसे बढ़ेंगे? तो इसमें कुछ नियम चेंज होंगे, थोड़े बहुत बदलाव होंगे। पहले जो हमने सोपाधिक प्रमाण पढ़ा और अभी जो हम सोपाधिक प्रमाण का अतिबल नियम पढ़ रहे हैं उसमें थोड़े बहुत बदलाव होंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये। इस तरह से जब भी क्वेश्चन बना सबसे पहले इस तरह से लिखेंगे, उसके बाद में देयरफॉर के बाद में यहाँ पे हम जब सोपाधिक प्रमाण बनाते थे तो इसमें इम्प्लाई वगैरह रहता था, उसे हम तोड़ करके फिर हम आगे बढ़ते थे, लेकिन यहाँ नहीं है उस तरह का कुछ, तो हम इसमें ऐसे ही आगे बढ़ेंगे। तो इसमें एक नियम लागू होगा, एजम्पशन लेना, उसे हम एजम्पशन लेना कहते हैं। वो इस तरह से होता है, जिस लाइन से हम एजम्पशन लेंगे वहाँ पे एरो मार्क करेंगे और एरो मार्क ये जो है हमारा नीचे चलता आएगा जहाँ तक कि हम इसे क्लोज नहीं करेंगे। उसके बाद में एरो मार्क करने के बाद में यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं, जो हमें आवश्यकता होगी उस हिसाब से यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे एक फॉर्मूला होता है ना एडिशन का, जिसमें कि अगर P हमें हमारे पास दिया हुआ है तो हम उसमें कुछ भी ऐड कर सकते हैं, क्यू आर एस जो भी हमें आवश्यकता होती है इसमें हम ऐड कर लेते हैं। उसी तरह से ये फॉर्मूला भी है सी पी का अतिबल नियम का, इसमें हम एजम्पशन लेकर के यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। इसमें हमें पी क्यू मतलब स्टार्टिंग में पी की आवश्यकता नहीं है, मतलब कि इसमें हम ऐड करें इसमें ऐड करें ऐसी कुछ नहीं है इसमें, बस हम इसमें कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम देखिए क्यू मान के चल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं क्यू मान करके। अब हम इसमें कुछ भी ऐड कर सकते हैं, तो हमने क्यू क्यों ऐड किया? क्योंकि हमें एस लाना है, एस लाना है तो एस हमें यहाँ से ही मिल सकता है, क्योंकि एस यहाँ भी है लेकिन एस एस यहाँ से शायद ना मिले, लेकिन एस यहाँ से तो मिल जाएगा। चलिए देखते हैं कैसे। क्यू हमने मान लिया, अब ये क्यू माना तो अब इस क्यू का क्या करेंगे, यहाँ से एमपी हो जाएगा, टू और फोर का हम एमपी कर देंगे, P imply Q, Q therefore यहाँ पे आर आ जाएगा, मतलब पी इसे मानेंगे, इसे क्यू मानेंगे, इसे पी मानेंगे, फिर ये क्यू हो जाएगा हमारा। मतलब कि यहाँ पे हम आर लिखेंगे, नंबर देंगे और यहाँ पे हम आर लिखेंगे।
तो ये कैसे आया? ये आया टू और फोर नंबर का एमपी से। कौन लाइन कैसे आ रहा है ये सभी में लिखना बहुत ज़रूरी है, और अगर आप नहीं लिखेंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। हर लाइन में आपको ये बताना है कि कैसे आया ये लाइन। अब सिक्स लाइन, सिक्स नंबर में चलते हैं। तो इसके बाद में यहाँ हमारे पास आर आ गया है, ये और ये, इसका हम डीएस कर सकते हैं। थ्री और फाइव नंबर का डीएस हो सकता है। उसके लिए हमें क्या चाहिए, यहाँ नॉट आ रहा है तो हमारे पास नॉट नॉट आर होना चाहिए, तो हम आर फाइव नंबर का डीएन कर देते हैं। ये डबल निगेशन, ये हो गया फाइव नंबर का डीएन, ठीक है, फाइव नंबर का डीएन। डीएन मतलब कि किसी भी लेटर में हम दो नॉट लगा सकते हैं। तो यहाँ हमने डीएन करके इसमें दो नॉट लगा दिया। अब देखिए थ्री और ये सिक्स नंबर, पहले हम इसको कॉम कर देते हैं। सेवन नंबर में पहले से हम कॉम करेंगे not are veg S, ये हो गया थ्री नंबर का कॉम, थ्री नंबर का com not R wedge not S. अब देखिए इसका और इसका डी एस हो जाएगा, P wedge Q not P therefore Q. D S का फॉर्मूला यही है, P wedge Q not P therefore Q. तो ये हमारा पी हो गया, ये क्यू हो गया, ये उसका निषेध हो गया, तो हम क्यू लिखेंगे। एट नंबर में एस लिखेंगे। ये हो गया सेवन और सिक्स, सेवन और सिक्स नंबर का डी एस। अब एस आ गया तो हमें एस ही लाना था, इसे हम क्लोज कर देते हैं, इसे हम यहाँ पे क्लोज कर देंगे। क्लोज करने का ये तरीका है, पूरा जहाँ से जहाँ क्लोज करना है वहाँ पे अंडरलाइन करेंगे, एरो ये छूटना नहीं चाहिए इस तरह का। देखिए अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, ये जो स्टार्टिंग वाला है जहाँ से हमने एजम्पशन लेना स्टार्ट किया था और जहाँ पे हमने क्लोज किया था, नाइन नंबर में हम लिखेंगे क्यू, पहले क्यू है तो क्यू, और ये जो एरो है वो इम्प्लाई में चेंज हो जाएगा। जब भी हम ये क्लोज करेंगे तो वहाँ पे इम्प्लाई का साइन वो आ जाएगा। उसके बाद लास्ट में एस है तो यहाँ पे एस, क्यू इम्प्लाई एस, ये क्यू हुआ फर्स्ट वाला, ये एस हुआ लास्ट वाला, और ये जो हमने एजम्पशन लिया था एरो, ये इम्प्लाई में चेंज हो गया। ठीक है, तो क्यू इम्प्लाई एस मिला हमें, कैसे मिला ये भी हम लिखेंगे। तो ये फोर और एट, फोर और एट इसका सी पी, सॉरी यहाँ डैश हो, डैश होगा, कोमा नहीं होगा, फोर डैश एट का सी पी।
फोर डैश एट का सीपी से हमें ये मिला, मतलब कि इस लाइन और इस लाइन का सीपी से मिला। अब टेन नंबर में देखते हैं। टेन नंबर में क्यू इम्प्लाई एस और यहाँ पे नॉट एस इम्प्लाई क्यू, इसका और इसका एच एस हो सकता है, P imply Q, Q imply R, therefore P imply R. H S का फॉर्मूला है, देखिए P imply Q, Q imply R, तो ये ये कट गया तो ये बच गया पी इम्प्लाई आर, मतलब कि ये और ये बचेगा, ये दोनों हट गया तो बचेगा S not S imply S, not S imply S. ये हमें मिला वन और नाइन, वन और नाइन का एच एस करने से, वन और नाइन का एच एस करने से हमें मिला। अब इसका इम्प्लीकेशन कर देंगे। इम्प्लीकेशन का फॉर्मूला, अगर हमारे पास P imply Q रहा तो उसे हम not P veg Q में चेंज करेंगे, या फिर not P veg Q रहा तो हम उसे P imply Q में चेंज करेंगे। तो यहाँ हमारे पास P imply Q है, ये P imply Q, तो हम इसे not P veg Q, इसे हम P इसे Q मान रहे हैं, not P veg Q मतलब कि नॉट एस वेज एस। अब यहाँ जो नॉट था वो यहाँ पे उतर जाएगा, ये इसका नॉट है और इसे हमने इम्प्लीकेशन किया तो एक नॉट लगता है और वो वेज का साइन में चेंज हो जाता है। तो ये इसका टेन नंबर का इम्प्लीकेशन हो गया, टेन नंबर का इम्प्लीकेशन। अब ट्वेल्व नंबर में इसका हम पहले डबल निगेशन हटाते हैं, तो एस वेज एस, अगर हम डबल निगेशन करेंगे इलेवन नंबर का तो एस वेज एस हो जाएगा डी एन। और फिर थर्टीन नंबर में इसको हम क्या करेंगे, टॉट, टॉटोलॉजी का फॉर्मूला याद है, पी वेज पी रहा तो पी और पी डॉट पी रहा तो पी, या फिर पी रहा तो पी वेज पी। तो इसी तरह देखिए P wedge P equivalence P, ये टॉट का फॉर्मूला है, तो इसे हम यहाँ पे एस लिख सकते हैं, मतलब कि हमने बारह नंबर का टॉट किया, टॉट, तो ये सॉल्व हो गया।
एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन इस तरह से है, इसमें भी हम उसी तरह से बनाएंगे। जब भी हम सोपाधिक प्रमाण का अतिबल नियम बनाएंगे, इसमें हम एजम्पशन लेंगे और इम्प्लाई से जो पहले रहेगा, जैसे यहाँ पे x है तो हम एजम्पशन लेकर के सबसे पहले x मानेंगे। इस तरह का क्वेश्चन जिसमें कि कंक्लूजन में इम्प्लाई रहेगा तो हम उसे जब भी लिखेंगे तो हम इम्प्लाई से पहले जो रहेगा एजम्पशन में हम उसी को लेंगे, तो आंसर आसानी से आ जाएगा। सोपाधिक प्रमाण का अतिबल नियम बनाएंगे तो हम जहाँ कंक्लूजन ख़त्म होगा उसके जस्ट नीचे हम एजम्पशन लेंगे इस तरह से, फिर नंबरिंग करते हुए आगे बढ़ते जाएंगे। यहाँ पे हम कुछ भी मान सकते हैं, हमें जो आवश्यकता होगी हम वहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि जब हम एजम्पशन लेंगे तो उसमें हम कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन जब इम्प्लाई की बात रहेगी तो वहाँ पे हम इम्प्लाई से पहले वाला लेकर के चलेंगे तो आंसर आने में आसानी होगी। सीधे सीधे हम यहाँ पे x मान लेते हैं, यहाँ पे हम कुछ भी मान सकते हैं। तो हमने यहाँ x मान लिया, तो x मान लिया। अब इसका और इसका, इसका और इसका एमपी करते हैं तो हमें y मिलेगा, फर्स्ट और थर्ड का एमपी, फर्स्ट और थर्ड का एमपी किया तो हमें y मिला फिफ्थ नंबर में। अब इसका और इसका एमपी करते हैं, ठीक है। चूँकि y हमारे पास में मिल गया है और यहाँ पे y है तो इसका और इसका हम एमपी कर देते हैं, हमें क्या मिलेगा, Z imply not not Z imply A, Z imply not not Z imply A। ये मिला हमें टू और फोर के एमपी से, टू और फोर के एमपी से मिला not not Z imply not not Z imply A। अब अगर हमें ये मिल जाता तो इम्प्लाई करके हम ये ले आते, तो ये कैसे आएगा, हम सीपी के नियम से, सीपी का जो अतिबल नियम है, स्ट्रेंथ रूल है, उसके उस उससे हम कुछ भी ला सकते हैं जो हमें आवश्यकता हो। सिक्स नंबर देखते हैं, यहाँ पे हम फिर से एक और एजम्पशन लेते हैं। यहाँ तो हमने लिया ही था, यहाँ हम एक और ले लेते हैं। इसे अभी हम बंद नहीं करेंगे, इसे हम खींचते चले जाएंगे जहाँ तक कि इसे हम क्लोज ना करें। तो यहाँ पे हम जेड मानते हैं, ठीक है, जेड हमने मान लिया। अब सेवन नंबर में हम क्या करेंगे, इसका हम डबल निगेशन कर देते हैं, not not Z. ये हो गया सिक्स नंबर का डी एन, सिक्स नंबर का डी एन कर दिए। अब इसको हम यहीं पे क्लोज कर देते हैं।
तो हमें ये मिल जाएगा Z imply not not Z कैसे मिलेगा? तो पहले लिखने का तरीका है जेड मतलब कि जो स्टार्टिंग जहाँ से किए जेड और इसको क्लोज किए, ये जो एरो साइन है वो इम्प्लाई में बदल गया। Not not Z not not Z last वाला। तो जेड इम्प्लाई जेड हमें आराम से मिल गया। कैसे मिला? सिक्स डैश सेवन यहाँ पे कॉमा नहीं देंगे। सिक्स डैश सेवन के सी पी से। ठीक? अब इसका और इसका एम पी करते हैं तो हमें ये मिल जाएगा। तो हम नाइन नंबर में फाइव नंबर और एट नंबर का एम पी करते हैं। P imply Q P therefore Q तो ए ये हमें मिला फाइव नंबर और एट नंबर के एम पी से। जब हमने फाइव नंबर और एट नंबर का एम पी किया तो हमें ए मिला। ए मिला। अब हमारा जो निष्कर्ष है वो क्या है? एक्स इम्प्लाई ए ए तो हमें मिल गया। एक्स हमारे पास पहले से था, हमने माना था। तो क्यों ना इसे हम बंद कर दें? अगर हम बंद कर देते हैं तो हमारा ये जो एक्स इम्प्लाई ए है वो मिल जाएगा। देखिए, इसे यहाँ ला करके हम यहाँ पे क्लोज करेंगे। उसके बाद नंबर देंगे टेन। फिर इसे लिखने का तरीका है एक्स, ये जो एजम्पशन माने थे वो इम्प्लाई, फिर ए, एक्स इम्प्लाई ए, ये आ गया हमारा। तो कैसे आया? ये आया थर्ड नंबर और नाइन नंबर के सीपी से, थर्ड और नाइन के सीपी से। इस तरह से आप सीपी का जो अतिबल नियम है उसमें एजम्पशन लेकर के आप इम्प्लाई वाला कोई भी ये ला सकते हैं और इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। मैं कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, आप इनका प्रैक्टिस करिए और क्वेश्चन सॉल्व करिए। उसके बाद यहाँ जो क्वेश्चन दिए हुए हैं उसमें से भी आप क्वेश्चन सॉल्व करिए, सब इसी तरह से बनेंगे। और कोई परेशानी होती है, कुछ समझ में नहीं आता है तो फिर आप मुझे बताइए।
आज के लिए बस इतना ही। आप क्वेश्चन सॉल्व करिए और अगर कहीं कोई परेशानी होती है तो आप मुझे बताइए। नेक्स्ट वीडियो में हम एक नए टॉपिक पर चर्चा करेंगे।